Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम गणेश चतुर्थी के अवसर पर मोदक की एक बड़ी ही शानदार और आसान सी रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है और इसको बनाने वाली सभी ज़रूरत की सामग्री हमारे घर पर सभी के पास मिल जाती है।
इन मोदकों को बनाना
बिल्कुल आसान है और सभी लोग इसको बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए हमने लिए हैं दस बारह काजू, थोड़े से किशमिश और बारह पंद्रह के करीब बादाम और थोड़ा सा नारियल का बुरादा। हमने इन सभी चीज़ों को लेकर के मिक्सी के एक ग्राइंडर में हम इनको डालेंगे और इनको दरदरा सा पीस लेंगे। किशमिश होने की वजह से ये सभी चीज़ें पीस करके बाइंड हो जाएंगी, चिपचिपी सी हो जाएंगी और इनको बाइंड करना आसान हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल मिश्रण दरदरा तैयार हो गया है और ये बिल्कुल सूखा सूखा मिश्रण नहीं है। इसको हम हाथ से पकड़ करके ऐसे बाइंड करेंगे तो ये बंध जाता है, एक गोली टाइप में ऐसे बन जाता है। तो चलिए अगले प्रोसेस पे। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा कोई भी फूड कलर या एसेंस वगैरह हम इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। उससे एक तो इसमें कलर अच्छा आ जाएगा और दूसरा ये अच्छे से थोड़ी और अच्छी सी इनकी गोलियां बन जाएंगी। ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा हमारा मिक्सचर। तो इसको हम हाथ से ऐसे मिला के छोटी छोटी इसकी गोलियां बना करके रख लेंगे। ड्राई फ्रूट्स होने की वजह से इनका अपना ऑयल इसके अंदर काफ़ी होता है तो ये हाथ पर चिपकता भी नहीं है। और इस तरह से हम सारी गोलियां बना करके रख लेंगे, बना करके सारे मिश्रण की रख लेंगे।
इस तरह से हम छोटी छोटी इसकी गोलियां तो चलिए अब हम
अगला प्रोसेस करते हैं। इसके लिए अब हम आगे लेंगे नारियल का बुरादा। अपनी इच्छा के अनुसार आपको जितना भी बनाना हो उतना ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी या एक कप लिया है और उतना ही मैंने इसमें लिया है सूखा दूध यानी मिल्क पाउडर और वन फोर्थ कप मैंने इसमें चीनी ली है। आप इसकी जगह पर देसी खांड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा खुशबू के लिए यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर डाला है।
और अब इन सभी चीज़ों को मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। तो ये हमारा एक ड्राई मिश्रण जो है तैयार हो गया है, जो एक मावा और खोया की तरह से हमारा बन जाएगा। अब हम इस मिश्रण को एक बड़े बॉल में या किसी बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब हम
हम इसमें चम्मच के साथ तीन या चार चम्मच ही दूध डालेंगे और इसको हाथ से अच्छे से मलेंगे और इस ताकि ये जो हमारा मिश्रण है ये अच्छे से एक डो की तरह से बंध जाए। ज़्यादा दूध की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अपनी ज़रूरत के हिसाब से जितना आपको इसमें ज़रूरत लगे उतना एक एक चम्मच करके दूध मिलाते जाएं और इसको अच्छे से बाइंड कर लें।
तो हम आटे
की तरह से एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है। इसको हम अच्छे से मल के इसको बनाएंगे तो एकदम चिकना बन जाएगा, क्योंकि इसके अंदर नारियल का बुरादा भी है। तो अलग से हमें इसमें घी डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपको लगता है कि कम घी है तो आप इसमें थोड़ा सा घी अपनी इच्छा के अनुसार डाल सकते हैं। अब हम लेंगे इस प्रकार के modak बनाने के सांचे। सांचा ना हो तो आप हाथ से भी इनको बना सकते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में हाथ से किस तरह से modak बनाते हैं वो डाली है, आप चैनल पर चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा घी का हाथ लगा के हम जो ये हमने मावा बनाया है, जो ये आटे के डो की तरह से मावे का मिश्रण जो तैयार किया है, इसको भरेंगे उंगली के साथ दबा दबा के और बीच में ऐसे थोड़ा सा स्पेस बना लेंगे, क्योंकि इसके अंदर हमने अभी जो ड्राई फ्रूट की जो गोलियां बनाकर हमने रखी है वो एक गोली इसमें हम डाल के रखेंगे, ये इस तरह से, और ऊपर से थोड़ा सा मिश्रण और लगा के इसको अच्छे से हाथ से दबा करके बंद कर देंगे। और इस तरह से ये हमारा modak तैयार हो गया है। तो अब हम इसको खोलेंगे तो ये देखिए कितना सुंदर modak की शेप इसमें आ गई है। इस तरह से हम सारे मिश्रण के modak बना करके तैयार कर लेंगे। कितना सॉफ्ट और कितना सुंदर देखने में बना है। तो ये इसी तरह से हम सभी को तैयार कर लेंगे।
एक एक करके सभी को हम इसी तरह से बना लेंगे और इस बार की गणेश चतुर्थी पर अपने गणपति जी को इसी तरह से मोदक का भोग लगाएंगे हम बनाकर। तो ये देखिए हमारा दूसरा भी मोदक तैयार हो गया है। इसी तरह से एक एक करके सभी को तैयार करेंगे।
अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और अपने मित्रों और प्रियजनों में आगे शेयर अवश्य कीजिए।
चलिए हमारे मोदक सभी तैयार हो गए हैं और अब हम, हमारे पास थोड़ा सा मिश्रण बच गया है तो हम इसको, आप इसको कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। तो अब हम इनको सजाने की बारी आती है। अब हम इन मोदकों को अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी तरीके से सजा सकते हैं। आप इसके ऊपर बारीक ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। मेरे पास ये सिल्वर बॉल्स, गोल्डन बॉल्स रखी थी तो मैंने गोल्डन बॉल्स के साथ इसको सजा दिया है। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ते की हल्की सी कतरनी लगा दी है और ये देखने में देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब हम इसको काट के दिखाएंगे। इस तरह से कितना सॉफ्ट ये बना है। ये देखिए अंदर से भी पूरी तरह से इसकी फीलिंग अच्छी सी बन गई है।
आज की ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी जैसे बटन को अवश्य दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं ऐसी ही अगली किसी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।